नमस्कार, हनुमानगढ़ राजस्थान से मैं आनंद जैन आप सभी का ShreeDevi Classes YouTube चैनल पर electrical estimation की इस क्लास में जुड़ने पर स्वागत करता हूं। आज हम विद्युत परियोजनाओं में अनुमान बनाने के लिए क्या जानकारियां आवश्यक है इसके बारे में समझेंगे और जानेंगे। एक योजना की Drawing डिटेल, specification और रेट्स, इन तीनों जानकारियों से electrical estimation किस तरह से बन जाता है समझते हैं। अनुमान बनाने के लिए आवश्यक जानकारियां, चाहे कैसी भी परियोजना हो, चाहे वो सिविल निर्माण कार्य हो या कोई यांत्रिकी अभियांत्रिकी की मशीन में बहुत सारे हिस्सों का असेंबली वर्क हो, या फिर कोई स्थान पर विद्युत संस्थापन कार्य हो, चाहे इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशंस के वर्क हो, किसी भी परियोजना के लागत अनुमान के लिए कुछ जानकारियां, सूचनाएं आवश्यक हैं। एक परियोजना में लागत अनुमान लगाने के लिए हमें तीन मुख्य जानकारियां आवश्यक हैं और इसमें से एक परियोजना से संबंधित चित्र हैं, दूसरा परियोजना के सामग्रियां और कार्यों के विस्तार पूर्वक जो विनिर्देश हैं या विशेषिकाएं हैं, टेक्निकल specifications हैं, उनकी आवश्यकता है, और तीसरा महत्वपूर्ण इन सामग्री और कार्यों की क्या लागत दरें हैं। इन तीन जानकारियों की मदद से हम किसी भी परियोजना की लागत का अनुमान, Detailed Estimation, विस्तृत अनुमान क्रिया में लगा सकते हैं। इन तीनों को परियोजना के चित्र, specification और रेट्स को डिटेल से समझते हैं। किसी भी परियोजनाओं में चित्र, drawings परियोजना के विवरण को बताने वाली भाषा का रूप होता है। हमें परियोजना की लागत आंकलन के लिए उसकी drawings और दूसरी डिटेल अत्यंत आवश्यक है, ताकि हम परियोजना में जो अलग-अलग मदों में सामग्रियों का इस्तेमाल किया जा रहा है या कार्यों को किया जा रहा है उनकी मात्रा की गणना कर सकें। और इसके लिए हमें परियोजना का एक प्लान लेआउट, जिसमें सभी महत्वपूर्ण स्थितियां पैमाने के साथ इंकित हो, उसकी जरूरत रहेगी। इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन वर्क के लिए परियोजना का स्कीमेटिक वायरिंग डायग्राम भी महत्वपूर्ण है, जिसमें हमें service line, energy metering, main switch, distribution board की पोजीशन, स्विचिंग कंट्रोल पोजीशंस और इलेक्ट्रिक यूटिलिटी पॉइंट सभी को किस तरह से आपस में इंटरकनेक्ट करना है उसे समझा जा सके। परियोजना के प्लान में जब electrical switch gear, control units, utility points इन्हें जब इंकित कर लिया गया है तो हमारे तार और केबल्स किस तरह से इलेक्ट्रिक इंस्टॉलेशन में चलेंगे उनके लिए कंड्यूट ट्यूब डायग्राम्स भी हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। तो layout plan, schematic wiring diagram और कंड्यूट लेआउट प्लान, इन सभी की मदद से हम अलग-अलग प्रकार की सामग्रियां और कार्यों की मात्रा की गणना कर सकते हैं।
एक परियोजना में लागत आंकलन में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण परियोजना में लगने वाली सामग्रियां और कार्यों के जो विशेष विवरण हैं, जो विनिर्देश हैं या विशेषताएं हैं, specifications हैं, वो हैं डिटेल स्पेसिफिकेशन में विस्तृत रूप से जो विनिर्देश उपलब्ध होते हैं उनकी मदद से हम विद्युत स्थापना कार्य में उपयोग में जितनी भी सामग्रियां ली जा रही है उन सब के बारे में हमें जानकारियां प्राप्त हो जाती है। इन स्पेसिफिकेशन की मदद से, विशेषिकाओं की मदद से हमें वस्तुओं की प्रकृति, गुणवत्ता और दूसरे तकनीकी विवरण ज्ञात हो जाते हैं। हम इन्हीं स्पेसिफिकेशन की मदद से जो स्थापना में सभी प्रकार के कार्य किए जाने वाले हैं वो किस प्रकृति के हैं, क्या श्रेणी क्लास रखते हैं, वहाँ कारीगरी की क्या गुणवत्ता की आवश्यकता है, कार्य को करते समय क्या विशेष सावधानियां रखनी है, वो भी निर्धारित हो जाते हैं। इन स्पेसिफिकेशन विनिर्देशों की मदद से जो भी हमारी परियोजना के विद्युत कार्य हैं उनके दायरे से संबंधित सारी जानकारियां प्राप्त हो जाती हैं। उनकी उपयोगिता और इस्तेमाल के दौरान सुरक्षा के सभी पहलू भी सामने आ जाते हैं। किसी परियोजना में हम किस विशेष विवरण, स्पेसिफिकेशन या विनिर्देशों की पालना करते हैं, उन्हीं के अनुसार परियोजना की सामग्रियां और कार्य व्यवस्थाओं की लागत निर्धारित होती हैं। अतः हम कह सकते हैं कि विद्युत स्थापना कार्य में उपयोग में आने वाली सामग्री और अलग-अलग किए जाने वाले कार्यों की संख्या तो Drawing से प्राप्त होगी, पर उनकी गुणवत्ता और दरों का आधार वस्तुएं और कार्यों के बनाए गए विनिर्देश, स्पेसिफिकेशन होंगे। जब Drawing और स्पेसिफिकेशन की मदद से परियोजना में प्रयोग होने वाले सामग्री और कार्यों की संख्या और गुणवत्ता निर्धारित हो गई है, तो अब हमें इन्हीं सामग्री और कार्य के लिए क्या दरें लागू होंगी उनकी गणना करनी चाहिए। संस्थापन कार्य में बहुत सारे श्रमिक कार्य भी किए जाते हैं, इसके लिए हमें कामगारों की अलग-अलग श्रेणियां चाहिए। कुशल अभियंता और सुपरवाइजर संस्थापन कार्य के डिजाइन और गुणवत्ता नियंत्रण के निरीक्षण के लिए जहां जरूरी है, वहीं कुशल टेक्नीशियन, वायरमैन काम को करने के लिए और अकुशल हेल्पर उनकी कार्य में मदद करने के लिए आवश्यक रहेंगे। सभी तरह के कामगारों के लिए मजदूरी की दरों की गणना भी करना जरूरी है। ये सभी सामग्रियां और कार्य व्यवस्था के लिए मजदूरी दरों की गणना हम किसी मानक दरों की अनुसूची, बेसिक शेड्यूल ऑफ रेट से कर सकते हैं, जो CPWD या स्टेट PWD की गाइडलाइंस हो सकती हैं या कोई दूसरी ऑर्गेनाइजेशन की शेड्यूल ऑफ रेट्स हो सकती हैं। इनकी मदद से हम हमारी परियोजना के सामग्री और कार्यों की दरें निर्धारित कर सकते हैं। हम बाजार के सर्वेक्षण और दूसरे आधार से भी परियोजना में इन मदों की दरें विश्लेषण से प्राप्त कर सकते हैं। एक बार जब सामग्री और कार्यों की संख्या मालूम है, दरें आ गई हैं, तो हम विभिन्न वस्तुओं और मदों की मात्रा के साथ दरों का गुणा करके अलग-अलग मद की लागत निकाल सकते हैं। सभी लागतों को जोड़कर परियोजना की कुल सामग्री और श्रमिक लागत ज्ञात कर सकते हैं। इन दरों के निर्धारण के लिए जो प्रचलित सामग्री और सेवाओं पर कर हैं, जैसे वर्तमान में भारत में प्रचलित जीएसटी की क्या दर रहेगी, इंश्योरेंस और दूसरे टैक्सेस क्या रहेंगे, इनकी भी हमें जानकारी होनी चाहिए। अनेक बार सामग्री के स्रोत स्थल से परियोजना स्थल के बीच में वस्तुओं के परिवहन की लागत भी हमारी गणना में महत्वपूर्ण हो जाती है, तो हमें सामग्री के स्रोत और हमारी परियोजना के बीच में परिवहन के क्या खर्चे हैं, इनकी भी जानकारियां प्राप्त कर लेनी चाहिए। जो कुल लागत सामग्री और श्रमिक कार्यों की हमने ज्ञात की है, उस पर परियोजना के अधिभार, सुपरविजन के चार्जेज, कंटिजेंसी और लमसम चार्जेज ऐड करके हम परियोजना की सकल कुल लागत ज्ञात कर सकते हैं। उम्मीद है इस छोटी लेकिन खूबसूरत लर्निंग वीडियो की मदद से आपने ये जान लिया है कि किसी भी परियोजना की लागत अनुमान के लिए हमें तीन मुख्य जानकारियां चाहिए। वो परियोजना से संबंधित चित्र, specification और दरें हैं। हमारी इसी playlist की दूसरी लर्निंग वीडियो से आपकी electrical estimation विषय समझ बेहतर बनेगी। अगर आपको ये काम पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी साझा करें और चैनल से इस विषय के स्टडी नोट्स प्राप्त करने के लिए मामूली खर्च में चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन करें। आप अच्छा पढ़ें, तरक्की करें। Have nice time. Thank you very much.